अलो एंड वेल्कम तू हिस्ट्री थू कोश्ट्री तोपिक इस बिटिस्ट रिलेशन्स विन सब्जूगेशन्स विन सब्जूगेशन्स अफ प्रिंसिपल इंडियन पावर्स इस तॉपिक को अंडिस्टेंड करने के में लेटर मुगल्स देख लिया डिक्लाइन अफ मुग होंगे ओके तो इसन ओडर तो अंडर्स्टेंड होलिस्टिकली थोड़ा सा उसको डिटेल में देखेंगे हम तो फॉरेंड इंवेजन्स तॉड़ेंस टॉपिक ही आज और फॉरेंड इंवेजन्स ही कब हो रहा है जूरीं मुगल एंपायर और ती कती एंड में जब पेटिशर्स ने स्टेज सेट कर लिया है पावर को होड करने का ओके सो फॉरेंड इंवेजन्स कब होगा ठीक है किसी भी एंपायर में इंवेजन्स कब होगा तो जब एपसेंस होगा इंटर्नल इस्टेंद का ओके नेक्स्ट तो हम देखेंगें अगर मुगल्स कुट नॉट पूट अट पूट अट अट टॉब फ्रेंट वो एक तब फॉट प्रोवायट नहीं कर पाये थे against the external challenges इन दी फॉर्म जो कि आ रहे थे foreign invasions तो जो कि कहां से आ रहे थे foreign invasions इनका जो area था यह आ रहे थे mostly north west से so जो north western borders थे वो neglect किये गये थे हमेशा से ही just neglected by the later muggers earlier muggers ने काफी ज़्यादा उनको counter check किया था various posts पो नहीं थी ठीक है और काफी ज़्यादा measures लिये थे तो वो check कर पाये थे इन foreign invasions को but later muggles जो कि अपनी state of age को चैसे maintain नहीं कर पाये उन्होंने completely neglect कर दिया थी ये western borders और as a result जो foreign invasions थे इनकी intensity काफी बढ़ गई at the same times जब वो आये not much effort was expected in protecting the empire नाई उसको कोई effort किया गया रोकने का तो वो easily enter आ हो गया थी ठीक है तो foreign invasions में first हम देखेंगे नादेर शाहा देन हम देखेंगे एहमद शाह अबदाली ओके तो नादेर शाहा का एक first from view ले रहते हैं जो की दिया हुआ है जोन विलसन ने अपनी बुक इंडिया कॉंकर्ड में तो ये कहते हैं कि नादेर शाहा was a mughal emperor for only 57 days तो ये mughal emperor रहते नादेर शाहा ठीक है कितने 57 days के लिए in 1739 बट ये जो दिन थे ना it created aftershocks जिसो ने पूरा का पूरा transform कर दिया था क्या transform कर दिया था transform कर दिया था Indian politics और basically India's politics at that time पूरा का पूरा transformation phase हुआ था okay so they broke existing centers of authority तो नादेर शाहा ने क्या किया था जो भी centers of authority थी जो भी important centers of authority थी जो govern कर रहीं थी उस time जो empire थे उसको क्या किया सबसे पहले उसको broke किया ठीक है massively shrinking the scope of mughal power which ultimately क्या हुआ कि जो mughal power का जो scope था ना of mughal power वो बहुती जादा क्या हो गया अब वो limit हो गया shrink कर गया ठीक है it is because of जब existing authority और centers को उन्होंने broker दिया now they set loose bands of mounted warriors वो अपने साथ mounted warriors लेके आया थे जिन्होंने ransack किया the whole countryside it is because अब वो क्यों ransack कर रहे है because वो तो plunders है ना ransack foreign invasion हम तभी कहेंगे ना कि ransack कर रहे हैं अपने warriors के साथ it is because वो wealth के लिए सर्च करने है from villages and towns now ये जो 30 थी थी ना they push traders behind the walls of whichever power had the strongest force okay इतना ज्यादा उनका डर आ गया था कि सारे के सारे लोग कहीं न कहीं अपने को बचाने के लिए छुप गया थे okay फिर हम देखे for a shortest period plunder rather than negotiations became the most effective tool for creating the new centers of wealth obviously कि सिर्फ और सिर्फ वो जो invasions थे वो किसी भी position में negotiations नहीं rather सिर्फ और सिर्फ उनका ultimate aim था कि plunder करके कैसे भी कैसे एक new center of wealth को create किया जाए okay that is new centers of wealth को create किया जाए और कोई भी negotiations नहीं किया जाएगा तो ये जो 57 days थे ना it laid the ground जिसने later which allow the East India company यही ground था जिसने East India company को क्या किया basically to conquer territory in India for the first time यह अलाओ किया East India company को कि वो लेटर क्या कर पाए conquer कर पाए कि territory in India for the first time तो इतना जादा important हो जाता है role foreign invasions का ना कि मुगल decline में but कैसे Britishers ने conquer किया Indian territory okay it was a view provided by John Burson in India Concord okay अपर असा हम detail में देख लेते नादिर शाह के बारे में तो नादिर शाह और पर्शिया नादिर शाह कहां के थे यह पर्शिया के थे इन्होंने capture किया था कानधार और basically अब वो सोच रहे थे कि कैसे Afghanistan की territory को capture किया जाए जो की था कहां पे मुगल बॉर्डर पे Afghanistan Afghanistan की territory को कैसे capture किया जाए जो उस time था मुगल बॉर्डर पे ठीक है Also, उस time जो वहां के मुगल सुपधार थे वो थे नासिर खान Now अगर हम देखें, without posing any resistance, he fled from Afghanistan तो कोई भी problem नहीं ही, कोई भी resistance स्वेश नहीं गया वहां पे इस विगाउस अफ नेगलीजियन और वो उतने powerful नहीं रहे गये थे जो मुगल सुपेधार थे, without posing any resistance, he fled, that is, नादिर शाह, कहां पर fled हो गए, अफगानिस्तान में, next आगे फिर, अब आपका, नादिर शाह entered पंजाब, अब उन्होंने पंजाब में अपनी entry की, और यह जो पंजाब में आये थे, वो किसके थुरू आयते, यह आयते, पेशावर के थुरू, ठीके, नाओ यहां पर इनों को, he met the Royal Mughal Army at Karnal, ठीके, और एक battle भी वा था, और lie भी हुई थी, that is, on the 13th February 1739, ठीके, नाओ, Royal Army में जो मेन contingent थी, under the Emperor Muhammad Shah, अब इन भाई साम ने क्या किया था, इनके अंडर ना काफी जादा power थी, that is, काफी जादा contingents थी, जो की control कर सकती थी, अगर यह participate करते battle में, but what will happen, Emperor Muhammad Shah and Nazim ul-Mulk, did not join the battle against this foreign invasion, तो उन लोग ने participate ही नहीं किया, अब जब participate ही नहीं करेंगा, तो what will happen, as a result, क्या हुआ, the army under Saadat Khan, army under Saadat Khan, खान ने दुरान, एन नासर मुहमद, अब इन्हों के पास कोई option नहीं पता, बचा तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने sign कर ली treaty, with the Nadir Shah, ठीके, और basically accept कर लिया, to give Nadir Shah 2 करोर, कि हम आपको 2 करोर देंगे, in lieu of protecting the territory, in lieu of protecting the territory, okay, next आज जाएगा, so during his invasion, that is the Nadir Shah's invasion, वो enter किया, उन्होंने डेली में, और यह जो entry थी, यह थी 20 March को, और basically उन्होंने क्या किया, order कर दिया कि, आप करें एक general, जितने भी उनके warriors थे, general massacre, in which अगर हम देखें, तो, 20,000 citizens will kill, उन्होंने recklessly लोगों को माना, start कर लिया, कुछ ना women's को, ना children's को, ना men's को, एक तरीके से मारता, start किया, और मारना शुरू कर दिया, जो उनकी property थी, उनको ransack किया, and every part of the city was looted, हर part को lootा, जाए वो interior हो, जाए वो exterior हो, नादिर शाह remained in Delhi, वो कब तक रहा था, अभी हमने देखा था, 57 days, तो वो रहा था, 50th मै, when he returned to Persia, जब वो Persia जा रहा था, he had collected the huge beauty, including, उसमें क्या क्या था, उसमें था आपका famous, peacock throne, और, Kohinoor diamond, Kohinoor diamond, यह नादिर शाहा का invasion था, ठीके ना, कितना, कितना severe था, और, हमने यह भी देखा था, कि कैसे इसने, new centers of wealth, create कर लिया था, okay, so, after that, what will happen, नादिर शाहा केंड दी, strategically important, Mughal territory में मिल गे थी, that is, to the west of Indus, including the, काबोर, तो यह, later, वे East India Company के लिए, एक stage set कर दता है, कि वो आके, conquer करें, India की territory, okay, next invader है, that is, इहमर शाह, इहमर शाह अब्दाली, ना, इहमर शाह अब्दाली जो थे, he was the successor, और यह किसके successor थे, यह successor थे, नादिर शाह के, successor of नादिर शाह, launched his first invasions, जो इन्होंने first invasion किया था, वो पंजाब में किया, अब आप relate कर पा रहे होंगे, कि जो पहले territory था, किसके लिए लड़ाई हो रही थी, कहाँ पे enter किया था, नादिर शाह ने पंजाब में, और इन्होंने first invasion कहाँ पे किया, और इनका जो invasion का जो time था, वो था 1748, नाउ it was followed by another invasion in 1749, so in which he defeated, और यह जो इसमें था ना, इन्होंने defeat किया था, पर मॉल्क, जो कि उस time थे, गवर्नर आफ पंजाब, जो कि उस time थे, गवर्नर आफ पंजाब, फिर हम देखें, अगर इन्होंने 1752 में, he invaded पंजाब for the third time, third time पंजाब को invade किया इन्होंने, and four time जो invade किया था, वो था 1756 में, in the fourth invasion, यह जो थे ना, यह भाई साब यह दिल्ली तक पहुँच कहा थे, देली तक पहुच कहा थे, and looted Indian territory, as far as the Mathura, as far as the Mathura, and Agra तक पहुच गया थे, now in course of all these invasions, इनको कोई भी, ऐसा resistance नहीं मिला, कि जो इनको stop कर पाए, it is because lack of internal unit, और basically lack of internal strength, कोई भी एक साथ unite होके, इनको counter करने के लिए, इनके resistance में नहीं खड़ा हुआ, as a result, यह continuously, repeatedly, क्या कर रहे थे, प्लंडर कर रहे थे, और लूट कर रहे थे, इन्डिया में, ठीके न, now he invaded India, for the sixth time, और वो हुआ किया था, इन्होंने 1760 में, और फिर से, इनको मिल गया था, उस time, और ही रीगेंड पंजाब, चुकि सम्हाव, इनका थोड़ा सा, तर्च छूट गया था, उस पे और बिसिकली, पावर कम हो गय थी, इन्होंने रीगेंड कने लिया था, पंजाब, एक fierce battle हुई थी, that was fought on the 14th, January, 1761, जो की famous battle थी, between, एहमद शहा, अब्दाली, and the Marathas, और इसको हम क्या कहते हैं, battle of pani bird, that is the third battle of pani bird, now after initial success, जो की कहते हैं न, third battle of pani bird, ता Marathas suffered a crushing defeat, इस third battle of pani bird में क्या हुआ, इसमें Marathas को, एक crushing defeat, यानि इतनी बुरी तरीके से defeat, की आगने वाला उनका जो time था, बहुत ही जारा art ship को face किया, उन्होंने इस defeat के बाद, okay, so, एहमद शहा अब्दाली और इनको हम कहते हैं, एहमद शहा दुरानी भी कह सकते हैं, who was elected the successor of Nadir Shah, और इनकी after the latest death, जब उनकी death हो गई थी, Nadir Shah की, और जो 1747 में हुई थी, उसके बाद इनको successor मिल गयते, तो he invaded India several times, और जो कब invade किया थे, नोंने 1748 से लेकर 1767, तो तुई, अगर हम देखें, many stories book में हो सकता है, कि यह number differ होते हैं, but he invaded India nine times, different different times में, तो मुगल क्या जा रहे थे, कि आप पंजाब को सीड कर लो, लेकिन क्या करते थे, एक negotiation करके, एक peace establish करना चाते थे, बड़ जो एमशाब दाली थे, उन्होंने इसको reject किया, ही continuously plundered and looted India, multiple times अपनी invasion से, ठीक है, तो इस तरीके से, काफी जादा जो authority, पहले ही weak हो चुकी थी, मुगल एमपरर की, और जो later मुगल की, वो control नहीं कर पा रहे थे हो, और इन्हों invasions ने, ये further version कर लिया था, तो first of all, ये एक बहुत लिए classical example है, और कैसे कहते हैं ना, कि एक important reason है, for the decline of मुगल empire, at the same times, कि Britishers ने कैसे power gain करना, start कर दिया था, पाई conquer the Indian territory, it is because, एक तो पहले ही आपका, कहते हैंना कि, जो central authority थी, वो बहुत जादा weak थी, उपर से आप economically भी, अपने strong नहीं रहे गए, उपर से ये plunder, that is the foreign invasions, तो ये सारा का सारा, stage set करता है, Britishers को, कि वो कैसे, transitions of power जो होती है, उसमें कैसे control कर पाए, Indian terrorism, so this is all about the foreign invasions, जो कि एक बहुत इंपोर्टेंट topic है, हमारा, not only decline of Mughal Empire, बट कैसे कि East India Company, अपनी power में आना, start किया था, तो if you like this video, please do like, share and subscribe, and thank you very much for watching this, have a good day, and stay safe.